छठ पूजा में सुनील छैला बिहारी के गाने ना सुने जाएं तो मज़ा नहीं आता। हम यह कह सकते हैं कि छठ पूजा अधूरा रहता है। हमारे साथ हैं सुनील छैला बिहारी सर, इनसे बात करेंगे और इनसे आपका मन पसंदीदा छठ गीत भी गवाएंगे जो ये गाए हैं, और इनका जो कॉमेडियन अंदाज है वो भी आपको सुनाएंगे। सबसे पहले तो सर आपका बिग न्यूज़ पे स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद बिग न्यूज़,
सर bhagalpur पहुंचे हैं, कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है।
पहले भी आप लगातार bhagalpur आते रहे और कहें तो अंग प्रदेश से ही आप जुड़े हुए हैं, खगड़िया ही घर है आपका।
हाँ, बिल्कुल।
किस तरह से बदला है bhagalpur पहले से सर?
नहीं, bhagalpur बदला तो यह है कि अभी बाईपास वगैरह बन गया, और जब ये विक्रमशिला पुल बना तो जब भी मैं bhagalpur में आता था तो मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम वो बाईपास को लेके कि शहर में अगर मेरी गाड़ी घुस जाती थी तो लगता था अब निकल पाएगी कि नहीं निकल पाएगी। और मैं आपको बताऊं कि कहीं पर गाड़ी हमारी फंसी नहीं, लेकिन एक बार bhagalpur शहर में हमारी गाड़ी फंस गई। म्यूजिशियंस की जो बस लेके चलते थे, मेरी गाड़ी निकल गई, जगदीशपुर में हमारा कार्यक्रम था, और मेरी बस जो है ना वो म्यूजिशियन वाली किधर फंस गई पता ही नहीं चला इस शहर में। तो बदलाव यही है कि श-, अ, अभी बाईपास बन गया है, बहुत अच्छा लग रहा है। ये बाईपास को बनना चाहिए, जैसे विक्रमशिला पुल का निर्माण हुआ उसी समय बाईपास को बनना था। तो ये, ये बदलाव है बाईपास का। बाकी शहर की स्थिति जितनी अच्छी होनी चाहिए उतनी अच्छी मुझे लगती नहीं है। अ, जब मैं यहाँ आता हूँ, यहाँ देखता हूँ कि होटल वगैरह फुल है। जब होटल में खाना खाना जाता हूँ तो उसकी चाट वाट देखता हूँ, उसका तो बड़ा महंगा। तो मैं कभी कभी पूछता हूँ कि यार ये होटल भी फुल रहता है, खाना वाना बड़ा महंगा मिलता है, ऐसा क्यों? जैसे ये, ये जहाँ पे ये शहर है तो वहाँ और जगह पे सस्ता है। तो लोग बोलते हैं नहीं ये सिल्क सिटी है ना, तो इसलिए यहाँ पे महंगाई ज़्यादा है। मैंने कहा यार सिल्क सिटी तो बाहर के लोगों को तो कुछ दिखता ही नहीं, खाली चारों तरफ कीचड़ उचड़ क्या क्या दिखता है। शहर की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, बाहर जो भी हो। और, अ, सुशासन बाबू का जो, अ, बदलाव पूरे बिहार में दिखा, सिर्फ कहीं नहीं दिखा तो मुझे bhagalpur में, bhagalpur शहर में नहीं दिखा। bhagalpur से आप साहेबगंज जाइए तो लगता है कि वही बिहार है पहले वाला, जा रहे हैं कब कभी तो पहुंचेंगे, घर से निकले हैं तो पहुंचेंगे नहीं पहुंचेंगे। यहाँ वो दिखा नहीं, कभी नहीं दिखा। आज भी साहेबगंज जाएंगे, आज भी Pirpainty जाएंगे तो हालत वही हो जाती है। अभी ये बाईपास को लेके जो बदलाव हो, वरना शहर में बहुत बदलाव नहीं।
एन एच एस सी की स्थिति बदतर
हाँ, एन एच एस सी जो ये, ये बढ़िया होता है वो निकला। हाँ जी।
है सर। गांव के लोगों में ज़्यादा आप छाए हुए हैं शुरू से ही, कई गाने आपके हिट्स रहे, छठ पूजा के गाने वो और भी कई गाने, छठ पूजा भी नज़दीक है, उनके लिए कुछ आपके तरफ से।
अभी नया तो छठ का प्लानिंग मैंने नहीं किया है, लेकिन हाँ पुराने आपका छठ पे ज़्यादा जोर है तो पुराने तो हमने बहुत सारे गाने गाए हैं। अ, एक गाना बड़ा अभी लोग स्टेज वगैरह में चढ़ता हूँ तो लोग डिमांड करते हैं। अ, हम्म, क्या था? कहाँ तोहर नहिरा गे धोबिन, कहाँ तोर ससुररिया, कहाँ तोहर नहिरा गे धोबिन, कहवा तोर ससुररिया, आबैते नहीं कहवा बीतैल गे धोबिन यो हो सारी रतिया। वही गात वो बोलती है, पूरब हमर नहिरा ओ दीनानाथ, पश्चिम मोर ससुररिया, पूरब हमर नहिरा हो दीनानाथ, पश्चिम मोर ससुररिया, आबैते जाबैते हो दीनानाथ, बीतल सारी रतिया। ये गाना यूट्यूब पर है, बहुत अच्छा लोग पसंद करते हैं, तो बहुत हमने गाए हैं।
और भी गाने हैं सर, जैसे आपके आए थे कल्पना जी के साथ कई गाने आए थे, चार लाइन उसका हो जाए।
हाँ, कल्पना के साथ जो, वो जो क्या था, पटना के घाटा, पटना के घाटवा पर नरद बजैया, सुनर मरो के सैया मरो के छठ मैया के घुमा दी। तो ये सब बहुत सारा गाया था। और एक था न ड डर नर न न ने ये बेलाई मौसी, इस तरह से। तो बाकी बहुत गाया। अच्छा है, आपको कल्पना जी के बारे में याद है। तो अ, शुरुआती दौर में जब मैं कल्पना जी को लाया इस इंडस्ट्री में, भोजपुरी इंडस्ट्री में मैं ही लाया, और एक साल तक मैंने जो भी गाया उनके साथ वो सारे सुपर डुपर हिट रहे और वो सब आज भी यादगार गाने होते हैं। और उसके बाद ये जो पारंपरिक है वो तो सब कोई गाते ही हैं। कांच ही बांस के बहंगिया, बहंगी लचकत जाए, बाटे जे पूछेला बटोहिया, बहंगी के कर जाए, आनर हुए रे बटोहिया, बहंगी छठी माई के जाए। ये तो सब कोई गाते हैं। मैंने थोड़ा सा और चेंज करके गाया था। कांचे कांचे बसवा के बनेला बहंगिया, छव रंग फलवा चुनर सतरंगिया, झालर लागे आरी आरी, छठी माई के दुआरी, झालर लागे आरी आरी, छठी माई के दुआरी। चार बजे चू चू चूह के चू चूहिया, छठी मैया देखे आपन भगतन के रहिया, खड़ा होके पोखरा के यारी, छठी माई के दुआरी, खड़ा होके पोखरा के यारी, छठी माई के दुआरी। मैंने मॉडर्न छठ के भी बहुत सारे गाने गाए, जैसे केकरा घर के सोने कटोरी, केकरा घर के दूधवा, ये सब। और उसका अब न कर तू देर भइल बा अर्घ देवे के बेर आदित्य बाबा हो, सुन ल अरजिया मोर देखा हो गइल बा भोर आदित्य बाबा हो, अब न कर तू देर भइल बा अर्घ देवे के बेर आदित्य बाबा हो। बहुत मैंने गाया है, उतना तो मुझे याद भी नहीं रहता।
सर, आप भोजपुरी अंगिका में आप मैथिली में भी गाते थे, लेकिन अभी जिस तरह से भोजपुरी में चल रही है बातें चल रही है कि भोजपुरी में अब सिर्फ अश्लीलता वाले ही सॉन्ग्स आते हैं, गाने आते हैं। आपके समय जो गाने थे वो पारंपरिक होते थे और कहीं ना कहीं लोकगीत उसे लोग कहते थे। अभी क्या लगता है सर भोजपुरी?
देखिए ये अ, सब दिन रहा है, मैं ये नहीं कहूँगा कभी आ गया और पहले नहीं था। पहले भी जब हम लोग बचपन में थे, जब हमने गायकी की शुरुआत की थी, उसमें दो कलाकार बहुत मशहूर थे, एक शारदा जी, शारदा सिन्हा जी, दूसरे बालेश्वर जी थे। तो बालेश्वर जी का अलग गाने का स्टाइल था, नहीं लटकल का होई, उनका एक अलग था, अरे का होई का होई हई का होई, तो उनका था। और शारदा जी पनिया के जहाज से, हर घर में शारदा जी बजती थी, पान के दुकान पे बालेश्वर जी बजते थे। तो अभी अ, हाँ, तो आज भी वही हाल है। हाँ, थोड़ा अ, दिल को दर्द पहुंचा देता है कि आजकल के जितने बड़े कलाकार हैं वो भी कभी दिया बुता देते हैं, कभी ढिबरी कर देते हैं, कभी बोलते हैं देवरा चूस रहा है, तो कभी लहंगा में हीटर लगा देते हैं, तो एसी लगा देते हैं। तो फिर वो अ, बड़े कलाकार को ऐसा नहीं करना चाहिए। छोटे कलाकार तो करते हैं क्योंकि वो उनको जल्दी से जल्दी रहता है कि हमको जल्दी से हिट होना है, जल्दी से बजना है, तो छोटे कलाकार ये करते हैं तो चलता है। बड़े कलाकार को मेंटेन करना चाहिए। कई कलाकार का इतना नाम होने के बाद भी जब दिया बुताने लगते हैं तो, तो हमारे जैसे कलाकार को तो कष्ट होता है। और मैं, मैंने नाम तो नहीं लिया, समझने वाले फिर भी समझ गए होंगे। अगर मैं उस कलाकार की जगह होता जिसका इतना बड़ा हिट होगा ना, उसके बाद दिया बुताने की आवश्यकता उस कलाकार को कम से कम नहीं थी, तो मैं तो नहीं करता। अब उन्होंने किया है तो उन्होंने क्या सोच के किया है भगवान जाने।
सर, युवा पीढ़ी खासकर जो हैं वो कहीं ना कहीं अब भटक रहे हैं, जो उनके रास्ते हैं उससे वो भटक चुके हैं। आजकल ये ज़्यादा चलन चल रहा है कि बीएस युवा ज़्यादा लेना है, ब्राउन शुगर का इस्तेमाल कर रहे हैं और बॉलीवुड तो खैर आप जान रहे हैं।
हम्म।
इसी तरह सब जगह हो रहा है, युवा पीढ़ी पूरी तरह लाइन से भटक चुके हैं, उनके लिए क्या संदेश है आप?
मुझे बड़ा आश्चर्य लगा, अभी आ, मेरी भाभो पिंकी देवी मुखिया का चुनाव लड़ रही थी, बहुत अपार बहुमत से विजयी हुई हैं। मैंने उनका गाना वाना यूट्यूब पे डाला था, तो मुझे लगता था मैंने गलत किया है, किसी व्यक्ति विशेष का गाना मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे डाला, तो जैसा आम गाने को मिलता है व्यूअर्स उस तरह से नहीं मिला। लेकिन मुखिया के चुनाव का गीत है उसको लगभग एक लाख लोगों ने देखा, एक चैनल पे अस्सी हज़ार से ज़्यादा लोगों ने, नब्बे हज़ार से ज़्यादा लोगों ने देखा, एक चैनल पे बीस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने देखा एक ही गाने को। तो मुझे बुरा भी लगता था, कुछ लोग बोलते थे बहुत अच्छा कर रहे हैं आप, कुछ लोग बोलते थे इतने बड़े कलाकार को ये सब नहीं करना चाहिए। लेकिन मैं क्षमा चाहता हूँ अपने चैनल के तमाम सब्सक्राइबर्स से कि वो मेरी भावों लड़ रही थी और मेरे ऐसा नहीं कि सिर्फ हम मुखिया चुनाव हम लोग लड़ना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि बिहार में बदलाव आए। और मैं ऐसा मानता हूँ कि मुखिया चाहे तो पाँच साल में अपने इलाके की तस्वीर बदल सकता है। इसलिए मैं चुनाव मैंने लड़वाया अपने भावों को। मेरी पत्नी जिला पार्षद थी कभी, तो जिला पार्षद में रह के हम लोग बहुत कुछ नहीं कर पाए। हाँ, एक चीज़ बहुत अच्छा किया कि हम हम लोग जब जिला पार्षद थे तो खगड़िया से हमने पच्चीस दिनों की पदयात्रा की और माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के पास गया और खगड़िया को मैंने, उन्होंने उस टाइम घोषणा किया साढ़े सात सौ करोड़ का पैकेज, बाद में तीन सौ सात करोड़ दिया। तो ये मेरी एक बड़ी उपलब्धि रही कि जिला पार्षद के रूप में हमने खगड़िया को तीन सौ सात करोड़ का पैकेज दिलवाया। सड़क बिजली के लिए लड़ाई करते रहा और आज हमारे गाँव में ढेर सारी सड़कें और बिजली की भी स्थिति बहुत अच्छी है और बिजली आंदोलन में मैं जेल भी गया। तो मैं बता रहा था कि इस चुनाव में, चूँकि मैं गांव में कभी रहा नहीं, मैं सब दिन मुंबई रहता हूँ और बचपन से गांव से बाहर रहा, इस चुनाव में मुझे थोड़ा थोड़ा मैं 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 प्रचार के दृष्टिकोण से मैं कभी नहीं गया क्षेत्र में। लेकिन मैं पिछले बार प्रोग्राम पहला लॉकडाउन जो जब खुला तो आ, मैं यहाँ आया था कार्यक्रम करने, एक मेरा खगड़िया में शो था और एक यहाँ भिट्ठी, सबौर भिट्ठी में मेरा शो था। ये दोनों शो करने के बाद फिर लॉकडाउन लग गया तो मैं गाँव में ही हूँ। सेकेंड लॉकडाउन के बाद मैं गाँव में ही हूँ, मैं मुंबई नहीं गया। तो मेरे गाँव में चर्चा थी कि लगता है कि भाभू को जिता के ही जाएगा, लेकिन मैं दरवाजे पर ही रहा, कहीं नहीं गया। मैं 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 प्रचार में नहीं गया। सबको जान के आश्चर्य होगा। आज भी मुझे लोग बोल रहे हैं कि ये जीत आपकी है। मैंने कहा मेरी जीत नहीं, मेरे छोटे भाई ने बहुत अच्छा काम किया इसलिए तो मैं कहीं गया नहीं। लेकिन लेकिन मैंने इन छः महीनों में एक काम जरूर किया जो मैं सब दिन करता हूँ कि छः महीने में जिसके घर में भी शादी हुई मेरे मेरे सिर्फ पंचायत में नहीं, पंचायत के बाहर भी जिसके घर में शादी हुई मैं गया, बहुत ही शालीनता से मैं गया, लड़की की शादी हो चाहे लड़के की शादी हो, मैं वहाँ जाता था और लोग आग्रह करते थे तो मैं गाना भी गाता था। मैं सब शादी के गाने गाता हूँ तो मैं भी रोता हूँ, पब्लिक भी रोती है। तो मैंने हर घर में जाके लोगों को रुलाया भी, हंसाया भी और उस उनके यहाँ जाके बैठा, तीन चार घंटे खाना खाया। तो ये सब मैंने किया। लेकिन इसी इसी बीच मैं चुनाव चुनाव की जब घोषणा लगभग हो चुकी थी, उसके बाद मैं एक गांव में गया, किसी का बच्चे का बर्थडे था, तो वहाँ पर मैं बर्थडे अटेंड करने गया। तो कुछ नौजवान हमसे मिलने आए, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि, तो उन्होंने डायरेक्ट मुझसे कुछ डिमांड कर दिया कि हम लोग फौज की तैयारी करते हैं तो हम लोग को उसकी तैयारी करने के लिए ये ये परेशानियां हैं, ये सब चीज़ चाहिए। तो पहले मेरा स्टाइल है बात करने का अलग थोड़ा, तो मैंने कहा कि अच्छा मतलब जो आपको ये देगा उसी को आप समर्थन करेंगे, उसी को वोट देंगे? तो बोलता हाँ। तब मैं हर आदमी को बोलता हूँ और ऐसे मैंने बोला कि फिर तो कोई पार्टी खोज लीजिए, मैं तो देने वाला हूँ नहीं, क्योंकि आचार संहिता का मैं उल्लंघन करता नहीं हूँ और मैं जागरूक नागरिक हूँ, ये सब करूँगा नहीं। वो तो ऐसा बोलेंगे नहीं नहीं हम किसी को नहीं बोलेंगे। तो हम हमने कहा कि आप बोलिए चाहे मत बोलिए, और उसमें मेरे मुंह से निकल गया, अरे वो तो गद्दे की बात आपने कर दी, एक बीड़ी मांगोगे तो मैं नहीं दूंगा, क्योंकि आ, मैंने मैं मैंने एक बोला मैं बीड़ी मांगोगे तो नहीं दूंगा। चुनाव में हम लोग इस इस तरह से नहीं जीतते हैं, जबकि मेरी बीवी जिला पार्षद थी, वो भी हम बहुत ईमानदारी से चुनाव लड़े, वहाँ भी किसी को कुछ नहीं दिया। बाद मुझे क्या पता चला कि उन लड़कों ने विद्रोह कर दिया कि अब हम लोग छैला बिहारी की भाभो को वोट नहीं देंगे, हम उसको वोट देंगे जो हमको पैसा देगा। तो बाकी हमारे विरोध में जो दो दो मुखिया थे, दोनों मुखिया रह चुके हैं, दोनों ने उनको जाके कुछ पैसे दिए हैं, ऐसी जानकारी मिली। बहुत हमने देखा तो नहीं, लेकिन लोगों ने कहा कि इन्होंने पंद्रह हज़ार दिया, उन्होंने पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपया दिया, उन लोगों ने लिया। बाद में मुझे लगा कि यार ये तो बहुत ख़राब है। ख़राब इन द सेंस कि अभी तक मैंने ये सुना कि बुजुर्ग लोग अपना वोट बेचते हैं दारू पे, शराब पे, क्योंकि पढ़े लिखे नहीं होते हैं। अभी मुझे पता चला कि नौजवान लोग ये कर रहे हैं। उसके बाद जब मैं उसकी तह में मैंने उसकी जाने की कोशिश की तो मुझे ये पता चला कि अभी बुजुर्ग बुजुर्ग लोग बोल रहे हैं कि नहीं हमको कुछ नहीं चाहिए, नौजवान सब बोलता है दारू दो, दारू दो, दारू दो। और जबकि बिहार में दारू बैन है और खुले आम ये जो मुखिया मुखिया प्रत्याशियों ने वो दारू का ठेका लगा रखा है और नौजवानों को दारू पिला पिला के बर्बाद कर रहे हैं ये लोग। ये जब मैं उस गांव में गया तो गांव के लोगों ने कहा कि आपको पता है सारे इस गांव के बुजुर्ग और महिलाएं आपको वोट देंगी, वोट नहीं देगा तो नौजवान। तो हमको बड़ा आश्चर्य लगा कि यार मैं देश की तस्वीर बदलना चाह रहा हूँ और नौजवान हमको समर्थन नहीं करेंगे। तो आपकी वो बातें जो है कि आजकल का नौजवान क्या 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 लेता है जो आपने कहा, तो मुझे भी अब लगा कि हाँ यार नौजवान ही गलत रास्ते पे जा रहा है। हम लोग समझते थे कि बुजुर्ग अपना वोट बेचते हैं। ये दोस्तों <clears throat> बहुत ख़राब है।
हमारे हिंदुस्तान के लिए बहुत ख़राब है कि मैं चाहता हूँ या हम जैसे लोग चाहते हैं कि उन नौजवानों के सहारे हम इस देश की तस्वीर बदलेंगे और वो नौजवान दारू पी रहा है या इसमें क्या क्या आपने कहा, मुझे उतना जानकारी नहीं, क्योंकि मैंने तो कभी दारू शराब भी नहीं पिया है, मुझे पता नहीं सिगरेट का की खुशबू कैसी होती है, मैं इन चीज़ों इन चीज़ों से बड़ा दूर रहा हूँ। तो ये जो ये जो ड्रग्स वगैरह और क्या क्या नौजवान लेते हैं, ये हमारे देश के लिए बहुत ख़राब है। मैं तो हाथ जोड़ के विनती करूँगा नौजवानों से कि कृपया अभी भी मुखिया का चुनाव बाकी है, कई फेज में अभी बाकी है, कृपया अपना वोट नहीं बेचें और दारू शराब लेके जो आप वोट बेचते हैं, दारू किसी दारू से किसी का भला नहीं हुआ है। इसलिए नीतीश कुमार जी का मैं कभी कभी उनकी प्रशंसा भी करता हूँ और कभी उनकी शिकायत भी करता हूँ। मुद्दे पर आधारित मैं राजनीति करता हूँ तो मैं दोनों बातें हैं। लेकिन एक चीज़ के मामले में मैं नीतीश कुमार जी के के तारीफ़ करता हूँ कि बहुत जिगर वाले मुख्यमंत्री हैं कि उन्होंने अपने टैक्स की चिंता नहीं की और दारू बैन करवाया। ये अलग मसला है कि बैन सफल हुआ कि नहीं हुआ, लेकिन मैं तो कहता हूँ कि सरकार ने कोशिश की। अब सफल नहीं करना, नहीं करना तो हमारा, हम हम उसको होने नहीं देंगे तो कोई भी सरकार क्या कर लेगी। सरकार तो रोज़ कानून बनाती है, मर्डर नहीं करना, फिर भी लोग मर्डर कर रहे हैं। सरकार ने कोशिश की और सरकार ने उसको बैन किया और सरकार ने अपने राजस्व का नुकसान सहा, उनको बहुत परेशानी हो रही बिहार को चलाने में, लेकिन फिर भी उन्होंने ये हिम्मत दिखलाई। मैं इस बात के लिए बहुत तारीफ़ करता हूँ और ये ये सही बात है। गांव के भी लोग कहते हैं जब दारू बैन हुआ था बहुत सुकून गांव में आया। अभी लोग पीते हैं मानता हूँ, लेकिन डरे डर के पीते हैं। पहले तो धड़ल्ले से पीते थे, बीवियों को पीटते थे, जिसको तिसको मारते थे, इसलिए बहुत बदलाव आया है। तो मैं तो ये कहना चाहूँगा कि दारू शराब को हाथ ना लगाएं, क्योंकि दारू शराब लोगों का दुश्मन है। दारू शराब से किसी का भला नहीं हुआ है। और सरकार को चिढ़ाइए मत, पुलिस को चिढ़ाइए मत। और कहते हैं यहाँ तो होम डिलीवरी हो जाता है, अरे यार तो होम तो डिलीवरी होगा ही, जब आप लोग चाहेंगे तो होगा ही। लेकिन ये सब गंदी बात है। और सबसे गंदी बात यह है कि दारू पी के लोग वोट बेचते हैं और नौजवान वोट बेचते हैं।
सर एक लास्ट है, जिस तरह से आपके गाने आते थे लालू यादव जी के चुटीले अंदाज में, उस टाइप से कुछ
पिटवाइएगा क्या? क्या मन मन नहीं भर रहा है। कैसेट के टाइम में हम लोग करते थे लालू जी की नकल, वो कैसेट का ज़माना था, हम लोग को पता नहीं चलता था कि हम जो गा रहे हैं उसका फीडबैक क्या, हम सेलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से सेल हो रहा अच्छा, हम समझ जाते थे बहुत अच्छा है। अभी दस गालियाँ पड़ती है भाई, तुरंत नीचे गाली लिखते हैं। और माफ़ कीजिएगा, लालू जी के जो प्रशंसक लोग हैं वो तो अगर उसमें अगर मोबाइल में घुस के जाके पीटना रहता जाके घर में जाके पीट देंगे। इसलिए आजकल नहीं करते हैं वो सब चीज़। अभी वो सब गाना भी बंद कर दिया मैंने। पहले पहले हम लोग करते थे, अभी सब इतनी गालियाँ देते हैं। अभी अभी मोदी जी को गाली दे देंगे तो हमको एक भी गाली नहीं पड़ेगी। किसी को किसी को गाली दे देंगे, कोई पॉलिटिशियन कोई गाली नहीं देगा। एक एक लालू जी के बारे में बोल के देखिए, लगेगा घर में घुस जाएगा। एग्रेसिव लालू जी के जो लालू जी के जो प्रशंसक एग्रेसिव है वो पीट देगा जाके घर में।
पॉपुलर तो है।
इसलिए अब वो सब छोड़ दिए, बंद कर दिए।
इसलिए बहुत दिन सबने अब नहीं देखते होंगे कि लालू जी के अंदाज में हम गाते होते नहीं हैं। हाँ, जब कोई कोई गाना मंच पे गाने लगते हैं तो उनके अंतरात्मा घुस जाती है, भाओ भाओ करते, जैसे वो गाना गाते हैं ना, मैया के मन भावे लाली चुनरिया, दरबार में आके चुनरी चढ़ाई दे, जय जय। पब्लिक बोलती है जय, हम भी बोलते हैं जय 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 कारा लगाई दे। उसी में बोलते हैं भाओ, कभी जय का जगह कभी मुँह से निकल जाएगा भाओ, फिर भाओ, सब समझ भी आता है और खूब इंजॉय भी करता है उतने तक। उसके आगे जाएंगे तो बाप रे बाप, पता नहीं क्या हो जाए।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, काफ़ी कुछ बातें की हमसे।
हाँ, बिग न्यूज़ के सभी, सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir. तो सुना आपने सुनील छैला बिहारी सर को, और बिहारी के इमोशंस जो हैं छठ पूजा, उस पर इन्होंने बात की, साथ युवाओं को भी काफ़ी कुछ संदेश दिया है और कई कुछ राज इन्होंने बताए हैं। Ashwani Kumar, big news, bhagalpur.